प्रिख अवर चैनल एंड लिक्ट बेल इक्नी फोर्व न वी अब्डेइट हेलो सुरेंज, हाव ऐ यू प्टी इसले लेक्चर में हमने जुमेट्रिकल शेप का टू डैमेशनल पाट गिया था आज हम three dimensional shapes करेंगे, चलिए start करते हैं आज का लेक्चन, geometrical shape, मैंने आपको पिछले lecture में बताया था, shapes क्या होती है, अकाल, ठीक है, अकर्ती, geometrical यानि की, रेखी किया, ओके, three dimensional shape, three dimensional का मतलब होता है, इसको हम short में 3D भी बोलते हैं, three dimensional यानि की, ऐसी shape, जिसमें हमें, length, breadth, and height, ओके, तिनो properties हमें उसमें मिले, जैसे, ये तो हमारा मालो की green board है, ओके, ये two dimensional है, ठीक है, three dimensional, कैसे बनाएंगे हम, जैसे, माल लीजिए, हमारे पास कोई box है, जैसे जुत्ते का, मिठाई का, तो उसमें क्या होता है, हमारे पास, height भी होती है, length भी होती है, और breadth भी होती है, ओके, ये जैसे, जिसमें height, length and breath, यानि की, उसकी लंबाई, चुडाई और उन्चाई, ओके, जिसमें हम पहली shape करने जा रहे हैं, इसमें, cube, क्यूब जो होता है न, उसे हिंदी में, घन कहा जाता है, घन, जैसे, for example, chalk का box आता है, तो उसकी length, breadth और height जो होती है, आपने बहुत सारे ऐसे box देखे होंगे, जिनकी length, breadth और height, same होती है, तो वो cube होता है, उसे हिंदी में, घन कहा जाता है, साबून भी देखी होगे, आप लोगों नहीं, ठीक है, कुछ साबूने ऐसी होती है, जो घन के अकार की होती है, ओके, इसको बनाने के लिए, इसकी जो diagram है, घन का, वो ध्यान से समझेंगे, कैसे बनाएंगे हम, सबसे पहले हम क्या करेंगे, length and breadth, equal same रखेंगे, और यह square बनाएंगे, ओके, फिर दूसरा square बनाएंगे, यहाँ पर, यहाँ पर right लिखेंगे, रखेंगे हम, अपने marker को, और ऐसे, यहाँ पर दूसरा square बनाएंगे, ऐसे, दो square को हम ऐसे combine करेंगे, जोडेंगे, ओके, फिर हम क्या करेंगे, इनके जो vertex है, इनके corner है, उनको ऐसे match कर देगे, यह हमारा cube बन गया, ओके, यह cube है, अब cube देखिए, जो इसके corner होते है, वहाँ पर इसको क्या बोला जाता है, इनके vertex, यानि कि कोण यह बिंदू, जहाँ पर angle बनता हो, यह सारे angle इसमें 90-90 degree के होते हैं, तो इसके यह vertex होते है, vertex, vertex कितने हुए, 1, 2, 3, 4, 5, कितने हुए, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8, तो 8 क्या होगे इसके, vertex, यह है edge, edge क्या होता है, यानि कि किनारा, धार, जिसको हम बोलते हैं, उसका, जो किनारा होता है, box का, उससे हम क्या बोलते हैं, edge, okay, face, face यानि कि इसके side, एक तो यह side होती है, एक पिछे वाली, 2, 3, 4, और एक नीचे 5, और एक उपर 6, यानि कि 6, okay, यह होता है हमारा cube, next देखे, cuboid, same, इसके 8 vertex होते हैं, cuboid के भी, 12 edge होते हैं, and 6 face होते हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे मैंने एक rectangle बनाया, rectangle, मैंने पिछले lecture में आपको बताया था, rectangle क्या होता है, जिसकी length और breath, equal नहीं होती, okay, same to same इसके जैसे हम यहाँ पे दूसरा box बनाएंगे, यह यहाँ पे लगए, इनके vertex को हम मिलाएंगे यहाँ से, यह लो, okay, तो यह क्या हुआ इसका, vertex, कितने होगे, one, two, three, four, five, six, seven and eight, तो eight इसके vertex, okay, face, one, two, three, four, five and six, चलिए इसका example दिखाता हूँ आपको, एक box दिखाता हूँ आपको, जैसे मेरे पास यह box है, okay, इस box को ध्यान से देखिए, यह मानलो मैंने ऐसे रखा है, ओके, तो face देखो इसके, सबसे पहले इसके लंबाई और चुडाई देखिए, length और breath, तो length, यह length होगी, ओके, यह breath और यह height, ओके, तो इसमें यह हमारा face हुआ, one, two, इस side वाला three, four, five, and inside six, तो हमारे पास इसके कितने face हुए, six, तो हम क्या राइट करेंगे, six face, okay, six face, next edge, edge भी edge यहनि कि उसका किनारा धार, तो एक यह, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, तो कितने हुए, twelve, कैसे, देखो, one, two, three, four, four is side, one, two, three, four, four, four is side, four, four, eight, one, two, एक यह side, three, four, eight and four, twelve, तो हम यहाँ पर क्या राइट करेंगे, 12 क्या होते हैं, edge, यानि कि किनारा, ओके, किनारे इसके, तो यह है हमारा, क्युबोईट, ओके, क्युबोईट को हिंदी में घनाब कहा जाता है, क्या कहा जाता है, स्लेंडर, स्लेंडर, स्लेंडर देखिए, स्लेंडर को हिंदी में बेलन कहा जाता है, बेलन, ओके, गर में ममा खाना बनाती है, किस से बनाती है, उसकी शेप क्या होती है, round, round, but उसकी length होती है, होती है न, तो इसकी shape बनाएंगे हम, बेलन ऐसे होता है, हमें पता है, उसकी length होती है, but वो क्या होता है, ऐसे goal होता है, ठीक है, यह बेलन है, यानि कि स्लेंडर है, आपने स्लेंडर देखा होगा, गैस ट्रक की वाला, ठीक है, तो वो भी कैसे होता है, वो भी ऐसे होता है, ऐसे goal होता है, और ऐसे करके, ऐसे बनाता है, तो वो cylindrical shape है, यानि कि बेलना कार उसकी shape होती है, तो यह है slender, यानि कि बेलन, ओके, two edge होते हैं के edge यानि के किनारे, एक तो one यह हुआ, और दूसरा ये, टू इसके क्या होए, एज, यानि कि किनारे, थ्री फेस होते हैं, कौन-कौन से 1, 2, और ये 3, वाटेक्स इसके नहीं होते हैं, योंकि इसके कॉर्नर नहीं होते हैं, ओके, चलिए इसका एक्जाम्पल आपको दिखाता हूँ, जैसे ये है, ये मैंने एक आपको दीआ लिया है, चलिंडरिकर शेप में है, यानि कि बेलनाकार है, ये क्या है, ऐसे गोल है, और इसकी Length है, यہ तो ये क्या होता है, ये क्या होता है, ये क्या होता है, फेस, एक ये face होता है, 1, 2 and 3, ओके, कौन कौन जो होता है इससे हिंदी में शंकू का आ जाता है शंकू ओके शंकू शंकू की जो शेप होती है वो जैसे जोकर की कैप होती न टोपी वैसी यानि कि माल लीजिए आपका बड़े आता है और बड़े पे आप कैप आनते हो किस टाइप की ऐसे कैप आनते हो न जोकर जैसे लगते हो वैरी गूड ये ओके ये क्या होता है कौन यानि कि शंकू फिक है इसका एकी वर्टेक्स होता है यानि कि इसका कौर्नर जो जहांते एंगल बनता है वो वन ही होता है यानि कि वर्टेक्स इसका वन हुआ वन एज होता है इसका यहां पर यह जो किनारा होता है वन एज उकर फेश 2 होता है इसके एक वन यह तो वन पाल आफ पाल इसके बाद में आता है स्वियर स्फिर जो होता है गोल होता है बिलकुल ठीक है जैसे एक बॉल होती है ये देखिए जैसे ये मैंने एक बॉल ले रखी है और ये क्या है स्फिर है ठीक है ये स्फिर है देखिए ये गोल है बिलकुल ओके तो इसका ना तो कोई वर्टेक्स होता है नहीं इसके कोई एज होता ह ना तो इसका किनारा होता है कोई भी और ना ही इसके कहीं पर एंगल बनता है तो ये क्या होती है कौनशी शेप है ये स्फियर ओके हाँ इसका फेस होता है वन जो ये हैं हमें दिखाई दे रहा है यह इसका phrase कहलाता है, ना तो इसके vertex होते हैं और ना ही इसके edge होते हैं, ओके? चलिए मैं आपको कुछ और shape दिखाता हूँ, बताइए कि वो कौनशी shape है? सबसे पहले मेरे पास एक, यह box है छोटा सा, यह बताइए कौनशी shape है? जिसकी length है, breath है, और height है, कौनशी shape है? कुबोईड, कौनशी shape है? कुबोईड, very good यह बताइए, यह यहाँ से circle बना हुआ है, यहाँ से भी circle है, गोल है और इसकी length रही है, तो देखिए ज़रा ध्यान से कि कौनशी shape है? slender, यानि की, बेलना का, very good ममी बापा, मिठाई लेके आते हैं, घर में, लेके आते हैं न, तो मेरे पास भी एक, मिठाई का डिबा है, खाओगे? यह देखिए, ओके, चलिए milk के खाएंगे, अच्छा, सबसे पहले इसके बारे में बताओ, की, इसके अंदर क्या है? रसगुले, ओके, खाएंगे, ठीक है? चलो बताओ, की यह शेप कौनसी है, जो इसकी शेप अच्छे से बताएगा, उसको रसगुले मिलेंगे, ओके, चलिए बताइए, जिसकी length, breath, or height, तीनों मिले हमें, वो कौनसी शेप होती है, क्युबाइट, कौनसी, क्युबाइट, क युबाइट को हिंदी में क्या का जाता है, घनाब, ओके, ये बताइए, ये कौनसी शेप है, ज्यान से देखो, ये circle है, निच्छे से, उपर से, और ये यासे, गोल है वैसे तो, बट इसकी height भी है, ये कौनसी शेप है, वही जिससे डंडे पढ़ते है, मम मारती है न आपके, जब शिरार्थ करते हो, बेलन, हाँ, ओके, बेलन का, ओके, बेलन को इंग्लिश में क्या का जाता है, कौनसी शेप होती है, वह, slender, कौनसी, slender, ओके, उमीद है, आज का लेक्चर सभी बच्चों को समझ में आया होगा, आज के लिए बस, इतना ही, thank you and have a nice day.